अलिवुड के कई मशूर स्टार्स एक बहुत पुराने केस के चलते कानून के हत्ते चड़ गए हैं। इन सितारों में सल्मान खान, अज़ेदेव गन, अक्षे कुमार, अभिशेक बच्चन जैसे कई बड़े सितारे शामिल हैं। जी हाँ, इन स्टार्स के खिलाफ एक रेक मामले को लेकर शिकायत दर्श करवाई गई है। इतना ही नहीं, इन सभी बॉलिवुड आक्टर्स के अलावा 38 और सेलिब्स भी हैं जिन पर इस केस को लेकर मुकदमा दर्श किया गया है। आखे क्या है ये माचरा और क्यूं है ये सभी स्टार्स कानूनी दाव पेच के पचले में पड़ते नजर आ रही हैं। जानने के लिए बने रही है हमारे साथ इस वीडियो के अंततव। साल 2019 में हैदराबाद का गैंग रेप मामला भला कौन भुला सकता है। इस मामले ने दुनिया के हर एक शक्स को अंदर तक जगजोर कर रख दिया था। जी हाँ, 28 नवंबर 2019 की वो रात जब हैदराबाद में एक वेटनरी डॉक्टर का अपरण किया गया था और चार आरोपियों ने बड़ी बेदर्दी के साथ पीडित का गैंग रेप किया। और इतना ही नहीं, इसके बाद उसे जला भी दिया। इस केस ने पुरे देश को हिला कर रख दिया था। वहीं इस घटना के दो दिन बाद आरोपियों को पकड़ लिया गया। और पुलिस के सीन, रियक्शन के दोरान भागने की कोशिश करते हुए सारे आरोपियों का पुलिस ने एंकाउंटर भी कर दिया था। जिसके बाद सोशल मीडिया पर लोगों ने पीडिता के पक्ष में आवाज उठाई। दोशियों के खिलाफ कारवाही के लिए सोशल मीडिया पर अभियान चलाया गया। इस बीच कई फिल्मी हस्तियों ने भी सोशल मीडिया पर रेप केस पर अपने विचार लिखे। इन्ही हस्तियों में शामिल थे बॉलिवुड के बड़े स्टास सल्मान खान, अजी देवगन, अक्षे कुमार, अभिशेक बच्चन इन सभी सितारों ने सोशल मीडिया पर इस रेप केस को लेकर दोशियों पर जम कर गुसा निकाला। लेकिन अब इस मामले को लेकर ये फिल्मी सितारे कानूनी पचेडे में फसे हुए नजर आ रहे हैं। इसके साथ ही आपको जानकर हैरानी होगी की शिकायत करताने केस दर्ज करने के साथ इन सेलिब्रिटीज की तुरंट गिरफतारी की मांग भी की है, कानून के अनुसार, किसी भी रेप पीडिता की पहचान या उसका नाम उजागर करना दंडनी अपरात है, जिसके चलते इन सबी सितारों को जेल की हवा खानी पर सकती है, तो दोस्तों आपको क्या लगता है शिकायत करता कि इन सितारों पर इस तरह केस दर्ज करना क्या बलकुल सही है, आप हुमें अपना जवाब नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं, और ऐसी ही ताजा खबरों के बारे में जानने के लिए आप हमारे चानल को सब्सक्राइब करें